हेलो एवरीवन, मैं हूं अमित और मैं आप लोग का स्वागत करता हूं ISRO ACADEMY के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। आप सभी लोगों को सुबह का नमस्कार और नमस्कार आपकी उन अपेक्षाओं को भी जिनको आज आप पूरा करना चाहते हैं। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज का डेट है 7 सितंबर, सो हम लोग बात करने वाले हैं 7 सितंबर के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स पर। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। तो देखिए, सबसे पहला सवाल आपके बीच में है कि किस योजना को असम राज्य ने फिर से प्रारंभ किया है। ठीक है, तो असम राज्य ने अभी हाल ही में एक योजना को फिर से प्रारंभ किया और इस योजना का नाम क्या है? स्वयं। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाता है इसके हिसाब से, स्वयं। अब पहले देख लेते हैं जरा स्वयं का फुल फॉर्म क्या है। तो स्वयं का फुल फॉर्म है स्वामी विवेकानंद असम यूथ एम्पावरमेंट। ठीक, स्वामी विवेकानंद असम यूथ एम्पावरमेंट योजना। देखिए, एस मीन्स क्या है? स्वामी, वी से है विवेकानंद, ए से है असम, यू से है, वाई से है यूथ, ई से है एम्पावरमेंट। ठीक है, तो स्वामी विवेकानंद एम्पावरमेंट योजना ये जो है आपके देश के, सॉरी हमारे देश के एक राज्य है असम, उसके द्वारा शुरू किया गया। और इसमें है क्या, इस योजना के अंतर्गत जो लोग व्यवसाय कर रहे थे, पहले से बिजनेस कर रहे थे, और उस बिजनेस को फिर से अगर वो प्रारंभ करना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ की राज्य सरकार पचास हजार रुपए तक का ऋण प्रदान करेगी, यानी कि अपने बिजनेस को रीस्टेबल करने के लिए। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके बीच में है कि रोड नेटवर्क में भारत दूसरे स्थान पर है। ठीक है, पूरे विश्व की बात हो रही है, तो पहले स्थान पर कौन है? तो पहले स्थान पर पूरे विश्व में आता है यूएसए। अभी एक हाल ही में रिपोर्ट आया है कि यूएसए का फर्स्ट रैंक है रोड नेटवर्क में और भारत का दूसरा रैंक है रोड नेटवर्क में। ठीक है, तो क्लियर हो गया होगा। पहला पूछे तो भी आपको यूएसए, और अगर दूसरा पूछ ले भारत का होगा, वो तो आपको याद रखना ही रखना है। ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस बैंक ने एटीएम कार्डलेस कैश विड्रॉ की सुविधा किस बैंक ने, देखिए यहां पर किस बैंक किस बैंक दो बार आ गया है, तो इसको एक, एक पल के लिए हटा देते हैं यहां से। ठीक है, चलिए इसको अगर हटा दें तो अब अगला क्या बन के आता है, एटीएम कार्डलेस कैश विड्रॉ की सुविधा किस बैंक ने प्रारंभ किया है? तो एटीएम कार्डलेस कैश विड्रॉ की सुविधा रत्नाकर बैंक लिमिटेड ने प्रारंभ किया है। ठीक है, यानी कि बिना एटीएम में आप जाएंगे, बिना एटीएम कार्ड के आप जो है अपने अमाउंट विड्रॉ कर सकते हैं। ठीक है, तो यह सुविधा जो है रत्नाकर बैंक लिमिटेड के द्वारा भी प्रारंभ किया गया है, ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री के विशेष सलाहकार पद से किसने इस्तीफा दिया है? तो पाकिस्तान प्रधानमंत्री के विशेष सलाहकार पद से अभी former lieutenant governor, sorry lieutenant general या जनरल असीम बाजवा ने दिया है। तो इनका नाम है असीम बाजवा, जो कि क्या थे, पूर्व लेफ्टिनेंट जनरल। ठीक है, पाकिस्तान के आर्मी के लेफ्टिनेंट जनरल, जनरल रह चुके थे ये असीम बाजवा, और वो विशेष सलाहकार पद पर रहा थे पाकिस्तान के प्रधानमंत्री के, तो उसी पद से उन्होंने इस्तीफा दिया है। ठीक है, बढ़ते हैं अगले सवाल पर। केंद्रीय खेल मंत्री किरण रिजिजू ने ई एन जोगो, ध्यान से सुनिएगा, E N Jogo mobile app launch किया है। यह ऐप किस खेल के ऑनलाइन प्रशिक्षण के लिए बनाया गया है? तो केंद्रीय खेल मंत्री किरण रिजिजू जो हैं, हमारे देश में एक खेल मंत्री हैं किरण रिजिजू, आप उनका नाम सुने होंगे। तो ये हमारे देश के स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं और केंद्रीय खेल मंत्री ने अभी E N Jogo mobile app launch किया है और ये मोबाइल ऐप ऑनलाइन प्रशिक्षण यानी ट्रेनिंग के लिए बनाया गया है। और ये किस खेल के ट्रेनिंग के लिए बनाया गया, अगर ये पूछा जाती है फुटबॉल के लिए, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाता है। एक बात आपको बताते चले साथ में, बच्चों के साथ साथ इसमें प्रोफेशनल फुटबॉल प्लेयर भी जुड़े रहेंगे या जुड़े हैं, इनको भी ट्रेनिंग दिया जाता है इसमें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इटली का राजदूत किसे बनाया गया है? तो भारत की तरफ से इटली का राजदूत बनाया गया है नीना मल्होत्रा को, Neena Malhotra, option number B सही हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, अगर बात करें इटली की, तो इटली की राजधानी कहाँ है? ये रोम होना चाहिए, रोम नहीं रोम। तो इटली की राजधानी कहाँ है? रोम, ठीक। मुद्रा का नाम क्या है? यूरो, ठीक। राष्ट्रपति कौन है? सर, सर्जियो मटरेला। कौन है? सर्जियो मटरेला, ठीक। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला सवाल है, केंद्र सरकार के द्वारा हाल ही में कौन सा अभियान प्रारंभ किया गया है? तो अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने मिशन कर्मयोगी कैंपेन यानी अभियान शुरू किया है, मिशन कर्मयोगी अभियान, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदू विधवा महिलाओं को कृषि और गैर कृषि जमीन दोनों पर अधिकार देने की घोषणा किस देश की शीर्ष अदालत ने किया है? तो अभी हाल ही में बांग्लादेश की शीर्ष अदालत ने जो है हिंदू विधवा महिलाओं को उनके देश के कृषि और गैर कृषि जमीन दोनों पर अधिकार देने की घोषणा किया है। अब इसका मतलब क्या हुआ कि बांग्लादेश में रहने वाले जितने भी हिंदू परिवार हैं उसमें से अगर हस्बैंड की डेथ हो जाती है तो उसकी जो वाइफ होगी उस, उसके पास अगर जमीन था, चाहे कृषि योग्य यानी अरेबल लैंड था या नॉन अरेबल लैंड था, उस जमीन पर उस महिला का अधिकार होगा जो अभी तक नहीं होता था, ठीक है। तो ये डिक्लेरेशन बांग्लादेश की एपेक्स कोर्ट ने किया है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन पर, जी ट्वेंटी के विदेश मंत्रियों की बैठक किस देश में हुआ है? तो इसका सही जवाब है सऊदी अरबिया में हुआ है, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। भारत के विदेश मंत्री आप जानते होंगे डॉक्टर एस जयशंकर हैं, ठीक है। अच्छा, अब जी ट्वेंटी की बात करें तो जी ट्वेंटी का फॉर्मेशन कब हुआ है? 1999, 1999 में इसका फॉर्मेशन हुआ है, ठीक है। क्योंकि देखो इसका फुल फॉर्म क्या होता है? ग्रुप ऑफ ट्वेंटी कंट्रीज। अब ट्वेंटी कंट्रीज हैं, ग्रुप है तो ग्रुप का कोई हेड ऑफिस नहीं होता है, ठीक है। ग्रुप का मतलब सिर्फ ग्रुप से है, उसका कोई हेड ऑफिस नहीं होता। तो 1999 में इनका एस्टेब्लिशमेंट नहीं है, फॉर्मेशन, क्योंकि ग्रुप का फॉर्मेशन होता है, तो इनका फॉर्मेशन हुआ है 1999 में, ठीक है। हेड ऑफिस इनका कोई है नहीं। अब बात करते हैं जरा इनका उद्देश्य क्या है। तो देखो जी ट्वेंटी, ट्वेंटी का मतलब यहां क्या है?
दुनिया के 20 सबसे बड़े जो देश हैं, या कह सकते हो top 20 economy of the world, दुनिया के 20 सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाएँ जो हैं वही इनकी मेंबर हैं। ठीक है, तो top 20 economy of the world जो है जी ट्वेंटी के मेंबर हैं। ठीक है, इनका उद्देश्य क्या है ये आपको समझ में आ गया। अब अब बात करते हैं जरा कि ये जो देखो टॉप 20 इकोनॉमीज के बीच में कोऑपरेशन बढ़ाना इनका उद्देश्य हो गया। क्योंकि मेंबर कंट्री पूछ ले तो आप किसके साथ जाएँगे कि 20 मैंने बोला है टॉप 20, नाम में जी ट्वेंटी लगा है तो ठीक है। अब बात आती है कि क्या इसका कौन सा देश मेंबर है या नहीं है, तो 20 देश इसके मेंबर हैं। देखो कौन कौन से हैं, आपको कैसे याद रखना है, मैं अगर बोलूं तो जर्मनी, ठीक है, यूएसए, रसिया, यूके, क्या बन गया गुरु, ठीक, जापान, इंडिया, क्या बन गया जी, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, क्या बन गया अब, South Africa, Indonesia, Turkey, Argentina, क्या बन गया Sita, Saudi Arab, South Korea, China, France, Canada, Italy, Mexico और यूरोपियन यूनियन। ठीक, अब देखो ये इतने 20 देश हैं जो इनसे इनके मेंबर हैं। ठीक है, Germany, USA, Russia, UK, Japan, India, Australia, Brazil, South Africa, इंडोने, Indonesia, Turkey, Argentina, Saudi Arab, South Korea, China, France, Canada, Italy, Mexico और यूरोपियन यूनियन, ये देश इनके मेंबर कंट्रीज है। 20 देश का नाम मैंने आपको बता दिया। तो आपका बना क्या, शॉर्ट फॉर्म क्या बना, गुरुजी अब सीता एसएससी एफसीआई में। अगर चाहो तो इसको सेंटेंस बनाने के लिए देखो यहां तक तो आपका मेन सेंटेंस था, इसके बाद जो लिखूंगा उसका फुल फॉर्म से कोई मतलब नहीं होगा, लेकिन ये सेंटेंस कंप्लीट करने के लिए आप लिख क्या लिख सकते हो, जॉब करती है। तो क्या बन गया, गुरुजी अब सीता एसएससी एफसीआई में जॉब करती है। जॉब करती है आपने जो लिखा है ये सिर्फ और सिर्फ सेंटेंस को कंप्लीट करने के लिए लिखा है, तो इसका कोई मतलब है नहीं। तो आप यहां से इसके मेंबर कंट्रीज निकाल सकते हैं। एक बात और बता दें, 2020 का जो मीटिंग था वो तो मैंने आपको बताया सऊदी अरबिया में, 21 का कहां होगा, तो 2021 का इनका मीटिंग होगा इटली में, और 2022 का कहां होगा, पहली बार इंडिया में होगा, भारत में अभी तक नहीं हुआ था, पहली बार भारत में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पंग हल्बोसोल हल्बसोल त्योहार कहाँ मनाया जाता है? तो ये पंग हल्सोल त्योहार जो है वो मनाया जाता है सिक्किम में। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस ब्रिटिश पत्रिका ने केरल के स्वास्थ्य मंत्री के के शैलजा को टॉप थिंकर 2020 के रूप में नामित किया है, नॉमिनेट किया है? तो ब्रिटेन में छपने वाली एक पत्रिका जिसका नाम है प्रोस्पेक्ट, तो प्रोस्पेक्ट नाम की पत्रिका ने जो है केरला के स्वास्थ्य मंत्री, हेल्थ मिनिस्टर हैं के के शैलजा को टॉप थिंकर 2020 के रूप में नॉमिनेट किया है। ठीक है, तो मैगजीन का नाम क्या है? प्रोस्पेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ड्वेन ब्रेवो को किसने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो ऑनलाइन सट्टा लगाने की एक कंपनी है S B O T O P, ठीक है, S B O T O P ने इनको अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्या कनुका योजना किस राज्य में प्रारंभ किया गया है? तो विद्या कनुका योजना अभी आंध्र प्रदेश की राज्य ने प्रारंभ किया है और इस योजना के अंतर्गत आंध्र प्रदेश की सरकार सभी पढ़ने वाले बच्चों को मुफ्त में स्टेशनरी का सामान पहुंचाती है या कह सकते हैं कि उपलब्ध कराती है। ठीक है, वाटर सेट परियोजना किस राज्य में प्रारंभ किया जाएगा? तो वाटर सेट परियोजना अभी कर्नाटका राज्य में प्रारंभ किया जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, जिससे उसके उस देश में सॉरी उस राज्य में सिंचाई की सुविधा को और सुगम या आसान बनाया जा सकता हो। Society of Indian automobile manufacturers का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? ये क्वेश्चन जरा ध्यान से देखिएगा, जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूं उसको ध्यान से समझिएगा। सोसाइटी ऑफ इंडियन ऑटोमोबाइल भी इसको पढ़ सकते हैं, ऑटोमोबाइल भी पढ़ सकते हैं, आजकल के मॉडर्न इंग्लिश में इसको ऑटोमोबाइल पढ़ा जाता है। तो society of Indian automobile manufacturers का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? उसका सही जवाब है मारुति सुजुकी के सीईओ हैं, क्या नाम है? केनिची आयुकावा। ठीक है, केनिची आयुकावा ये मारुति सुजुकी के सीईओ हैं और इन्हीं को बनाया गया है society of Indian society of Indian mobile manu sorry Indian automobile manufacturers का, society of Indian automobile manufacturers का अध्यक्ष बनाया गया है केनिची आयुकावा को। अच्छा, एक चीज ध्यान रखिएगा, ये किससे संबंधित है? मारुति सुजुकी के सीईओ हैं। अब मैं बात करूं अगर, देखिए ये क्वेश्चन आपसे थोड़ा सा घुमा के पूछेगा तो जवाब बदल जाएगा। क्वेश्चन क्या घुमा सकता है? क्वेश्चन घुमा सकता है society of Indian automobile manufacturers committee का अध्यक्ष किसे बनाया गया। अगर इसके आगे कमेटी वर्ड जोड़ता है, अगर क्वेश्चन में इसके आगे कमेटी वर्ड जोड़ता है तो आपका जवाब हो जाएगा राजन वाधेरा। तब आपका जवाब राजन वाधेरा होगा जब कमेटी बोलेगा तब, ठीक है। और अगर कमेटी नहीं बोलेगा तो केनिची अयुकावा, ठीक है। राजन वाधेरा महिंद्रा एंड महिंद्रा के सीईओ हैं और केनिची अयुकावा जो है वो मारुति सुजुकी के सीईओ हैं। तो ध्यान रखना, आप सवाल क्या पूछ रहा है उसके बाद जवाब देना।
अगला सवाल है, महिला व पुरुष फुटबॉल टीम को एक समान वेतन देने का नियम किस देश के फुटबॉल फेडरेशन ने पारित किया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ब्राजील ने पारित किया है। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाता है। इसके पहले तीन और देशों ने इसे पारित किया हुआ था, जिसमें एक देश बना था ऑस्ट्रेलिया, दूसरा न्यूजीलैंड और तीसरा नॉर्वे। अब बना है चौथा देश ब्राजील। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ड्रग पार्क किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? उसका सही जवाब होगा उड़ीसा। उड़ीसा राज्य में ड्रग पार्क को स्थापित करने की घोषणा वहां की राज्य सरकार ने किया है। अब आते हैं आज के करंट अफेयर के आखिरी सवाल पर। हाल ही में स्पेस एक्स ने 60 स्टार लिंक सैटेलाइट लॉन्च किया है, इसके संस्थापक और सीईओ कौन है? लगातार तीन चार दिन के करंट अफेयर में ये चर्चा में बने हुए हैं। स्पेस एक्स के सीईओ जो हैं वो है एलन मस्क। तो एलोन मस्क जो है इसके सीईओ हैं। ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा। आपको मैं बताते चलूं दो तीन बातें। पहली बात ये देख लीजिए, स्पेस एक्स की स्थापना 6 मई सन 2002 को हुआ है, जिसका हेड ऑफिस कैलिफोर्निया यूएसए में है। लेकिन दो तीन बातें और बताऊंगा। एलोन मस्क जो है एक और कंपनी के मालिक हैं जिसका नाम है टेस्ला। ठीक, टेस्ला कंपनी के भी मालिक हैं एलोन मस्क, और टेस्ला कंपनी इलेक्ट्रिक कार बनाने वाली कंपनी है। और आपको एक बात इसी के साथ जोड़ता चलूं, टेस्ला कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन और शेयर की, की वैल्यू मार्केट में एकाएक बढ़ जाने की वजह से टेस्ला कंपनी या कह सकते हैं स्पेस एक्स कंपनी, इन दोनों के मालिक एलन मस्क ने मार्क जुकरबर्ग, मार्क जुकरबर्ग को पीछे छोड़कर तीसरा दुनिया के तीसरे सबसे अमीर व्यक्ति बनने का कीर्तिमान अपने नाम कर लिया है। तो मार्क जुकरबर्ग जो है वो फेसबुक के फाउंडर हैं, सीईओ भी हैं, और ये तीसरे नंबर से अब चले गए हैं चौथे पायदान पर। अब ये दुनिया के चौथे सबसे अमीर व्यक्ति हैं, जबकि इनको पीछे करते हुए चौथे से तीसरे स्थान पर कौन आया? कौन आया है? एलन मस्क आए हैं। और एलन मस्क किन दो कंपनियों के मालिक और सीईओ हैं? तो टेस्ला कंपनी के और स्पेस एक्स कंपनी के। तो ये आपको ध्यान में रखना है। पहले दूसरे पर पहले से ही काबिज वही दो लोग। पहले स्थान पे कौन है? अमेजन के मालिक कौन है? आपके जेएफ बेजोस, और दूसरे पर है बिल गेट्स, तीसरे पर आ जाते हैं आपके एलन मस्क, चौथे पे मार्क जुकरबर्ग, पांचवें पर आते हैं मुकेश अंबानी जो कि रिलायंस के सीईओ हैं। बढ़ते हैं अब करंट अफेयर एट अ ग्लांस की बात करते हैं। तो पहला सवाल मैंने आपसे कहा था किस योजना को असम राज्य ने फिर से प्रारंभ किया है, तो सही जवाब था स्वयं योजना। इसके अंतर्गत आप व्यापार को दोबारा से स्टार्ट करना चाहते हैं तो पचास हजार रुपए तक का ऋण आपको राज्य सरकार की तरफ से मिल सकता है। रोड नेटवर्क में भारत दूसरे स्थान पर है, पहले स्थान पर कौन है? तो यूएसए, इसका सही जवाब था। किस बैंक ने ATM, ATM cardless cashless withdraw की सुविधा किस बैंक ने प्रारंभ किया है? तो रत्नाकर बैंक लिमिटेड ने प्रारंभ किया है। अगला सवाल था आपका जो है पाकिस्तान के प्रधानमंत्री के विशेष सलाहकार पद से कितने किसने इस्तीफा दिया है? तो फार्मर लेफ्टिनेंट जनरल असीम बाजवा ने ये जो है अपने पद से इस्तीफा दिया है, रिजाइन किया है। केंद्रीय खेल मंत्री किरण रिजिजू ने I N Jogo mobile app launch किया। यह ऐप किस खेल के ऑनलाइन प्रशिक्षण के लिए बनाया गया है? तो इसका सही जवाब था फुटबॉल के लिए। इटली का राजदूत किसे बनाया गया? इसका सही जवाब नीना मल्होत्रा को बनाया गया है। केंद्र सरकार के द्वारा हाल ही में कौन सा अभियान प्रारंभ किया गया है? तो मिशन कर्मयोगी कैंपेन यानी अभियान शुरू किया गया है। अगला सवाल मैंने डिस्कस किया था, हिंदू विधवा महिलाओं को कृषि और गैर कृषि जमीन दोनों पर अधिकार देने की घोषणा किस देश की शीर्ष अदालत ने दिया है? तो इसके सही जवाब थे आपका बांग्लादेश। अगला सवाल था, जी ट्वेंटी के विदेश मंत्रियों की बैठक किस देश में हुआ है? तो इसका सही जवाब था सऊदी अरबिया। अगले बार आगे बात करें तो पंग हल हलसोल त्योहार कहाँ मनाया जाता है? तो सिक्किम में मनाया जाता है। थोड़ा अजीब नाम है त्योहार का, लेकिन आपको याद रखना पड़ेगा। किस ब्रिटिश पत्रिका ने केरल के स्वास्थ्य मंत्री के के शैलजा को टॉप थिंकर 2020 के रूप में नामित किया है? तो ब्रिटेन ब्रिटेन की एक, में छपने वाली एक पत्रिका है प्रोस्पेक्ट, उस मैगजीन ने इन्हें नॉमिनेट किया है। ड्वेन ब्रावो को किसने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? सही जवाब है S B O T O P, इसने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है, जो कि एक ऑनलाइन कह सकते हैं सट्टा लगाने वाली कंपनी है, जैसे ड्रीम इलेवन बाय सर्कल इलेवन वगैरह जैसे आप देखते हैं। विद्या कनुका योजना किस राज्य में प्रारंभ किया गया है? तो आंध्र प्रदेश में प्रारंभ किया गया किया गया है। वहां के पढ़ने वाले बच्चों को आंध्र प्रदेश की सरकार फ्री में स्टेशनरी के वस्तुएं उपलब्ध कराएंगी, जैसे कागज, पेन कह सकते हैं वगैरह, कॉपी वगैरह सब कुछ। वाटर सेट परियोजना किस राज्य में प्रारंभ किया जाएगा? तो इसका सही जवाब है कर्नाटका। वहां के कृषि को और बेहतर बनाने के लिए, इरिगेशन सिस्टम को और बेहतर बनाने के लिए। Society of Indian automobile manufacturers का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब है केनिची आयुकावा को, जो कि मारुति सुजुकी के सीईओ हैं इस समय। अगर मैंने आपको इसके साथ जोड़ा था कि इसी मैन्युफैक्चरर कमेटी वर्ड बोल दे तो फिर इसका जवाब बदल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, महिला व फुटबॉल टीम को, महिला व पुरुष फुटबॉल टीम को एक समान वेतन देने का नियम किस देश के फुटबॉल फेडरेशन ने पारित किया? तो इसका सही जवाब था ब्राजील। तीन और देश आ चुके हैं इसमें, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और नॉर्वे। अब आता है आपका ब्राजील, चौथा देश बना है। ड्रग पार्क किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? उड़ीसा राज्य सरकार ने अभी हाल ही में अप्रूवल दिया ड्रग पार्क बनाने का अपने राज्य में। और आखिरी सवाल था, हाल ही में स्पेसएक्स ने 60 स्टार लिंक सैटेलाइट लॉन्च किया है, इसके संस्थापक और सीईओ कौन है? तो स्पेसएक्स के संस्थापक और सीईओ है एलोन मस्क, दुनिया के तीसरे सबसे अमीर व्यक्ति, जिन्होंने अभी पीछे छोड़ा है। किसको पीछे छोड़ा है? मार्क जुकरबर्ग को। ठीक है, तो ये था current affair at a glance. बात करते हैं लास्ट वीडियो में पूछे गए सवाल पर। लास्ट वीडियो में मैंने एक सवाल पूछा था, इंटरनेट की गुणवत्ता के मामले में कौन सा देश पहले स्थान पर है, और इसका सही जवाब था डेनमार्क। इसके सही जवाब बहुत सारे लोगों ने दिया है, तो देखते हैं कौन कौन नए लोग हैं वो लोग। पहले साथ साथ इसके और, और चीज बता दें, इसमें लास्ट रैंक पर है इंडिया, ये बात आप ध्यान रखिएगा। फर्स्ट रैंक पर तो डेनमार्क है, लेकिन इसी क्वेश्चन को अगर मैं लास्ट वर्ड पूछता तो इसका जवाब होता है इंडिया। इंडिया इसमें लास्ट रैंक पर है।
आते हैं, देखते जरा कितने लोगों ने इसका सही जवाब दिया है। श्वेता तिवारी, काजल अग्रवाल, अन्नपूर्णा सिंह, वैभव सिंह, विपिन रावत, रविशा धमेजा, अमीषा सिंह राजपूत, संदीप यादव, आकांक्षा मिश्रा, अरुण राय, सोनम सिंह, अश्वनी आर्य, जयप्रकाश पटेल, मनु शिवम सिंह, कृतांक अग्रवाल, अर्चना मिश्रा, नरेंद्र पाल, संजय यादव, सतीश कुमार बर्नवाल, राजकुमार बाबू, विकास यादव, विभा वर्मा, अनुराग वर्मा, दीप्ति सिंह, प्रवेश द्विवेदी, गरिमा पांडे, विकास पटेल, ममता सोनी, आलोक श्रीवास्तव, पूजा सिंह, योगेश गिरी, रोशन पांडे, तनिष्क अग्रवाल। इतने लोगों ने इसका सही जवाब दिया। तो आप लोग को बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं कि आपका जवाब सही है। अब बात करते हैं आज के सवाल पर। तो आज का सवाल है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स यानी कि जी आई आई 2020 में कौन सा देश पहले स्थान पर है? आपका ऑप्शन है Denmark, Switzerland, USA, Saudi Arabia, none of these. देखते हैं कितने लोग इसका सही जवाब देते हैं। तो अधिक से अधिक लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके इसका जवाब दीजिएगा। उम्मीद करते हैं अधिक से अधिक लोग इसमें इन्वॉल्व होंगे। अब बात करते हैं एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट की। आज दोपहर में डेढ़ बजे यानी कि एक बज के तीस मिनट पर हमारा यूट्यूब चैनल यानी कि ISRO ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर हम लोग लाइव आने वाले हैं। लाइव आने का मकसद क्या है? तो हम लाइव आने वाले हैं आरआरबी एनटीपीसी, आरआरबी एनटीपीसी का क्या सिलेबस है, क्या आपकी स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, किस तरीके से आपको प्रिपरेशन शुरू कर देनी चाहिए, इसके बारे में डिस्कशन करना है। ठीक है, क्योंकि आप सबको ये बात पता चल चुका होगा, जो अभी तक की न्यूज है उसके अकॉर्डिंग 15 दिसंबर से आरआरबी एनटीपीसी साथ साथ ग्रुप डी के एग्जाम्स स्टार्ट हो जाएंगे, जो गवर्नमेंट की तरफ से डिक्लेरेशन हुआ है। और उसी को मद्देनजर रखते हुए आरआरबी एनटीपीसी के और ग्रुप डी के सिलेबस डिस्कशन, आप लोग की पॉलिसी, कैसे प्रिपरेशन करना चाहिए, क्या आपका स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, तो उन सभी चीजों पे डिस्कशन करने के लिए आज दोपहर को मेरी पूरी टीम लाइव होगी आपके बीच में डेढ़ बजे से। तो एक बज के तीस मिनट पर हमारे उस लाइव सेशन से जुड़ना मत भूलिएगा। एड्रेस सिंपल है, ISRO ACADEMY का यूट्यूब चैनल, तो जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। ये आपके लिए काफी हद तक बेनिफिशियल हो सकता है। साथ ही साथ और भी ऐसे लोग जो नहीं जानते हैं या जो इन सब चीजों के बारे में जानना चाहते हैं, जिन्होंने फॉर्म फिल किया था, उन सभी लोगों को आप बताइए कि वो भी जुड़ पाए। अधिक से अधिक लोग हमारे इस कैंपेनिंग से जुड़े, सहयोग को और बढ़ावा दें ताकि हम और बेहतर कर पाएं। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि आज का सेशन आपको अच्छा लगेगा, साथ साथ अच्छा लगा होगा। साथ साथ एक और चीज आपको बता दें, आज बहुत सारे इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट होने वाले हैं इसी लाइव सेशन में, तो जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपसे मिलूंगा मैं डेढ़ बजे लाइव, और मेरी पूरी इसरो टीम भी डेढ़ बजे लाइव मिलेगी यूट्यूब चैनल पर। ठीक है, तो मिलते हैं सुबह दोपहर में डेढ़ बजे। तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, धन्यवाद।